Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. बेटा 10th class की 38 वर्कशीट है हमारे पास 6 October की। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो जो हमने पिछले पार्ट में कहानी के माध्यम से देशभक्ति के मायनों को जाना था, अब इस पार्ट में हम रेखा चित्र के माध्यम से बाल गोविंद भगत के विलक्षण व्यक्तित्व के बारे में जानेंगे। तो भाई आइए इसमें हम जानते हैं इस हिंदी साहित्य के प्रतिभाशाली लेखक कौन है? श्री राम प्रभा राम वृक्ष बेनीपुरी। बाल गोविंद भगत मांझले कद के गोरे चिट्टे आदमी थे। 60 के ऊपर की उम्र उनकी थी। बाल लंबे थे, लंबी दाढ़ी या जटा जूट तो नहीं रखते थे, किंतु हमेशा उनके चेहरे पर सफ़ेद बालों से ही जगमगा जगमग किए रहते थे, यानी थोड़ी बहुत हल्की दाढ़ी रहती थी। कपड़े बिल्कुल कम पहनते, कमर में एक लंगोटी मात्र और सर में कबीर पंथियों की सी कनफटी टोपी। जब जाड़ा आता है काली कमली ऊपर से ओढ़े रहते हैं। मस्तक पर हमेशा चमकता हुआ राम नंदी चंदन, जो नाक के छोर से ही औरत के टीके की तरह शुरू होता था। गले में तुलसी की जड़ों की एक बेडौल माला बांधते थे। ऊपर की तस्वीर से यह नहीं मान जाए कि बाल गोविंद भगत साधु थे। नहीं, बिल्कुल गृहस्थ थे वह। उनकी गृहिणी की तो मुझे याद नहीं, उनके बेटों और पतोहों को तो मैंने देखा था। थोड़ा खेती बाड़ी भी थी, ये एक अच्छा साफ सुथरा मकान भी था, किंतु खेती बाड़ी करते, परिवार भी रखते। बाल गोविंद भगत साधु थे, साधु की सब परिभाषाओं पर खरे उतरने वाले। कबीर को साहब मानते थे, उन्हीं के गीतों को गाते, उनके आदेशों पर चलते थे। कभी झूठ नहीं बोलते थे, खरा व्यवहार रखते थे। किसी से भी दो टूक बात करने में संकोच नहीं करते, न ही खामखा झगड़ा करते। किसी की चीज़ नहीं छूते, न बिना पूछे व्यवहार में लाते। इस नियम को कभी-कभी इतनी बारीकी तक ले जाते कि लोगों को कौतूहल होता। कभी वह दूसरे के खेत में सोच के लिए भी नहीं बैठते थे। वह गृहस्थ थे, लेकिन उनकी सब चीज़ें साहब की थी। जो कुछ खेत में पैदा होता सिर पर लाद कर पहले साहब के दरबार में ले जाते। उनके घर से 4 कोस दूर पर था वह एक कबीरपंथी मठ। वह दरबार में भेंट रूप रख लिया जाकर प्रसाद रूप में जो उन्हें मिल जाता उसे घर लाते और उसी से वह अपना गुजारा करते थे। अब आपको सही बात बतानी है, बाल गोविंद भगत पाठ किस विधा की रचना है? तो यह एक कहानी है। मंझोल मंझोला शब्द का क्या अर्थ होता है? तो देखो यहाँ पर उन्होंने लिखा होगा मंझोले कद के गोरे चिट्टे, यानी कि बीच के, न बहुत छोटा न बहुत बड़ा। बाल गोविंद भगत किस कारण से साधु कहलाते थे? शुद्धता, सच्चा साधक कोई नहीं तो आचार्य चारगण आचार आचरणगत शुद्धता और सच्चा साधक होने के कारण। बाल गोविंद भगत किसे साहब मानते थे? कबीर को। बाल गोविंद भगत किन परिभाषाओं पर खतर उतरने खत, खरे उतरने वाले थे बच्चों? साधु की।
बागल गोविंद भगत का व्यवहार कैसा था? झूठ नहीं बोलना एवं खरा व्यवहार करना, खामखा किसी से झगड़ा नहीं, दो टूक बात करना, उपयुक्त सभी। अब आपसे गतिविधि दी गई कि उपयुक्त गद्यांश के से इन प्रश्न के अतिरिक्त दस प्रश्न का निर्माण करें। तो कोई भी आप इसमें अपने हिसाब से सवाल बना सकते हैं, जो भी आपको मन करे वैसा आप इसमें अपना जो है बनाएं कि भाई जैसे मैं आपको एक दो चीज़ें बता दूं तो आप लिख दें कि वह कैसे आदमी थे, गोरे चिट्टे थे, कितने वर्ष के वह रहे होंगे, साठ वर्ष से ऊपर, उनके बाल कैसे थे, छोटे थे, लंबे थे। इस तरीके से आप सवाल बना सकते हैं। Thank you so much for watching our video.